शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अपने अवकार में रहके ही सबने देखने चाहिए यह लेटर इसने दिया है आये पंडी जी जो सामगरी आपने लिखवाई थी सब रखवादी है किसी भी चीज की जरूरत हो आप मुझे बताएए वेल्कम देट्स रेडिया है हाथ रेडिया है तो परातियों को खाने में को कमी नीरा नहीं है यह जो कमी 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 है आई सुना वह तो यह कुँटें पधाने के लिजह बहूता लगता है अदेखी आरे ठीक है अई थैंधर प्रादू की अव्क्षिद्याएड यह देखिए, है तो हमारी बेटी ही ना, सिर्फ हमने उसे चिट्टी नहीं बेजी है, उसमें भी हमें चिट्टी बेजी है, प्रिये मम्मी बापा, मुबारक हो, बेटी हुई है, जिंदगी में कुछ पल ऐसे होते हैं, जो दिमाग में, आत्मा में छप से जाते हैं, आज से ठीक बाइस साल पहले तुम्हारे आने की खबर, हमारे लिए ऐसा ही एक पल था, जब कोर में उठाते ही, तुम अपनी गोल-गोल आँखों से, पहले हमें देखी, और फिर हस पड़ी, आखें बंद करें, तो आज भी तुम्हारी वो हसी, हम सुन सकते हैं, बेटा, जब तुम्हारा जन हुआ था न, तो एक नया जन, हमारा भी हुआ था, तुमने हमें माँ बाप का दर्चा दिलाया, और हमारे आंगन में, एक नन्नी परी आ गई, एक नन्नी परी की तरह, आपने मुझे पाला, याद है, मुझे स्कूल का वो पहला दिन, जब मम्मी का हाथ बहुत कसके पकड़ा था, बिना कुछ कहें समझ जाना, माओ की खासियत होती है, समझ गई थी, कि उन्हें छोड़कर जाना नहीं चाहती थी, उन्हें उन्हें कसकर मुझे गले लगाया, और कहा की, वो हमेशा मेरे साथ है, और जब मैं क्लास से बाहर आऊंगी, मम्मी वही मिलेगी, स्कूल की चुट्टी होने तक, उस दिन मम्मी वही खड़ी रही, आपकी उस एक दिन की हिम्मत में, मेरा स्कूल जाना आसान कर दिया, बच्पन से लेकर आज तक, सब कुछ आसान किया है तुमने हमारे लिए, जभी बाहर जाते, तुमने हमेशा अपना मन मारा, अपनी पसंद की चीज़े लेने से मदा किया, ताके हम झीरती के पसंद की चीज़े ले सकें, इतने कम उमर में तुम इतनी समझदार कैसे थी? कि जानती थी, कि बापा का बज़ट कम है अपनों के लिए आपने कितनी तकलीफ उठाई है बापा टैक्सी चोड़के, बस में ट्रेवल किया ताकि हम आराम से रिक्षा से स्कूल जा सकें ओबर टाइम किया था कि हम स्कूल की पिकनिक में जा सकें हमारे दोस्तों के साथ बढ़ने बाड़ी कर सके हमारी खुशी के लिए पापा ने जहां अपना आराम छोड़ा ममी में छोटे से बजट में कितने अच्छे से घर समाला आज तक हमें खुई कमी महसूस नहीं होने दी बचपश से लेकर आज तक सिर्वचे पल और खुशी है और इन खुशियों के रास्ते में आप ने कभी कोई रुकावट नहीं आने दी जो आपके लिए इतना करें उन्हें थेंक्यू बोलके उनके त्याग को जोटा ने कर सकते हैं बस प्राट ना कर सकते होगी बगवान हर जनम में मुझे आपकी ही बेटी बनाए बगवान हर जनम में हमें इतना ही खुशनसीब बनाए हर जनम में बेटी के रूप में श्रद्धाई में हमें पूरा विश्वास है, जिस तरह तुमने इस घर को खुशियों से भर दिया, इस घर को स्वर्क बना दिया उसी तरह से आपने सा सुरान को भी खुशियों से भर दोगी मैं प्रॉमिस ममी पापा, मैं आपका सर कभी जुखने ने दोगी, हमेशा कोशिच परोगी कि आपके दिये संस्कारों से अपने संस्रान में सब का देजित सको और आपके जगह कोई ने सकता ममी पापा, आपके लाग के शक्ता हमारी बच्ची कब इतनी बड़ी हो गई, पता ही चला, इसे देख कर भा, सर कर उसे होचा हो जाता है मेरा बारात पहुचने वाली है, स्वागश की तयारी कर लीजिए आप यह हमें दीजिए, क्यों रो रहे हैं आप, सारो मेगब धराब हो जाएगा कहां असान होता है अपना घर छोड़ना, है ना शद्धा मैं कीर्थी को फोन करके पूछती हूँ कि वो कहा है, पहुची है बारात अगई है, मैं देख तो मम्मी का फोन है, आप रूना मन करी हलो मम्मी, हलो कीर्थी, बिटा कितना टाइम लगेगा बारात आगे है, आदा घंटा तो और जाएगा अरे, तुम्हें काम करो, अब लड़के वाले आने वाले है तुम बापीस आजाओ, कुछ रस्में ऐसी है बेटा, जिसमें तुम्हारा होना बहुत जरूरी है ठीक है, हम आज आते दीदी, थुम्हा जल्दी कर दीजे ना अरे, कोई जल्दी नहीं, आड़ा गंटा है हमारे पास यह दुल्हन की कामों में इतनी जल्दी नहीं मचाते है आप अच्छे से रेड़ी हो जाएए वैसे भी वैन्यों पे कमाल धमाल की इंट्री करवानी है आपकी सुछ, तुझे वापस जाना है ना अरे हाँ, हमें जाना है, पर हम जाएं कैसे अब दुल्हन ना सही, दुल्हन की बहन है इतना तयार होके हम आटो में कैसे जाएंगे पा करें हाँ, हम गाड़ी लेके जाते हैं ममी को कहेंगे आप लोग के लिए दूसरी गाड़ी पेज दे, चलेगा हम, आप पटॉप से रेडी हो जाएए दीदी, अच्छे से तयार करना टाइम लेकर, बाइ नमस्ते नमस्ते खुष रहो अरे पस्पस्त आओ बिटा चलो बिटा तनू बाभी, अब से एक बात का है हमोली न आज नेना बाभी का चहरा कुछ स्यादा ही जमक रहा है हमारा मतलब है कि इससे पहले अब यू ने उतना खुष कभी ने रहे का सही बोल रहे हूं अब किसी सास, ओश, रद्धा जैसी बहू मिल जाए तो उसके चहरे पे तुमें खाराएगी वह आप किसमत वाली है ने ना भाभी वो तु है कीर्थी नहीं दिख ली गई? अभी तक आये नहीं है क्या? वो मेक अप ओतने में टाइम तो लगता है ना वैसे देखते हैं आज की बाजी कौन जीतता है? कीर्थी या सौना अगर बाजी खुबसूरती की मारने की हो तो वो तो अल्रेडी तुमारी बुआ जी चुकी है हमारा मतलब है के हमसे जादा खुबसूरत और कौन है कैसी बात करें उभाजी आप आपसे खुबसूरत कोई लग सकता है क्या? और किसमे इतने हिम्मत है क्या आपसे मुकाबला कर सके? वो भी ठीक है ऐसे आज हमारी नजन्ना उन दोनों पहनों पर है कि सबसे ज्यादा सच सवर्थर कौना थी? फिर तो बाजी हमारी हिरोईन कीर्दी मार लेगी क्योंकि उसे तो सजनी सवर्ने का इतना शौक है और उसके लावा वो करती भी क्या है? जी नहीं तो एक बड श्रदा बाभी को आने दे उनका लेंगा ना सबसे हेवी होने वाला उनका पेक अप एक दम चकास अच्छा ऐसी बात है तो चल लगी शर्ट पांच-पांच को की? अब देखते हैं यू? आगा हीरोईन हाँ हाँ हलो? मम्मी हाँ आगे कम बतलग तो बहुत खूँब सुध रही है तो एक बार श्रद्धा भाभी को तो आने को फिर देखना सब को कैसे आउट कर अपर कहा है आपकी श्रद्धा भाभी अपर बिलनीया आज मता हैगा लग्ट चपन बड़ी है लगए जब लगए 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 चैपन बड़ी लगए लगए बच्चर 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 जो बच्चर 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 बच चाड़ो, चाड़ो मजे! कुछ? चाड़ो, जेपाँ! ये दीदू और डॉली दीदी फून के नहीं उठा रही है? किर्दी, शत्ता पालर से लिख लेके नहीं ममी दीदू और डॉली दीदी फून ही नहीं उठा रहे है में पाफा है तो पारा फॉन लगा लगा? आप परिशान मत भी, आम ट्राइ कर रहे है लगा? यश्वी जी? क्या बाप है? आपके चहरे का गं क्यो उड़ा है? सब ठीक है ना? शायद श्रत्ता भी अभी तक नहीं आई है जए भी आपके आपके बीजल के जाढ़ी एक जाहे। शादी यसके डिएर kindergarten तो मैं डिएली कर दो इस जिनना जाएगी है तेरी लाश मै जू एंड़ अआटि आपके लिकेमे पाड़ यवाण only पीर बौन हीima सबहुल निकरणbach के लिए अपके आंगAlham पजयों झाल वार प्लाऊ ये संहक बत। वाया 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 आप तो ऐसे गपरा रहे हो जैसे गलत जवाब देने पर आप एक करोड रुपे हार जाएंगी सब जीक तो है ना कोई परिशानी हो गई अगर ऐसी कोई बात है तो आप हमें बता सकती है नहीं नहीं वो हम यही पता करे थे कि शद्दा पालर से निकली है नहीं आई अटीजी हाँ सौरी बुवाजी आपको लेटिस कवर्मेंट गई ना तो जाएंगे ना पीछे बैठके अराम से हंड़ा निक्टा आईए रितु को भी ना चैन नहीं है फिर करेगी कोई कड़पर रितू जी भाबी यहां आई यह ना आई भाबी बुवाजी जाएए नहां जा रही हूँ फोन लगाती रहा किर्थी कभी तो उठाएगी और यह डॉलनी भी ना पतानी कभी तो पॉड़ना लग रहा कि मुमी परिशान मत होईए नहां जाएंगी लगा बैंच आ रही है जो दिखाया जा रहा है उस सच नहीं है बता तो हमें करना बढ़ेगा कि नेना भाभी की कुन्धनती भहू है कहांपर चल रितू काम पर लगजा चौप एहर को चुप एहर को चुप एहर कुप एहर कुप एहर एहर रुजा इस अगरी मारे बनार रुजा कर दुल्हन यह कोली मार तूंगा रुग्या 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 ओश्यात्या अरे यह सुब क्या चल रहा है कब तक हमें अंधेरे में रखेंगे ना ना इट आ रही है ना तुल्हन आ रही है शुकर है कम से कम लाइट तो आई अब माफ कीचे कहा बहनची आपको तकलीफ हुई अब पावर कट सो होते रहते हैं आपको पता ही है अब पता ही है जेनिटर रॉन करा दिया है अब लाइट नहीं जाएगी आप लोग सब कमपटे हुल रही है तरे बात सुली जेना बावी अगर हम कुछ बोलें के तो आप कहेंगे कि रित्व हमेशा बोलती रहती है पर बावी हमारी पाप का यकीन कीजिए हमें लग रहा है कि यहां पर आज बहुत बढ़ी गड़वी है मतलब मतलब यह कि मुरद्धा समय हो चुका है और श्रद्धा अभी तक नहीं आई भावे आप तो हर काम मुरद पर करती है आप से बहतर कौन जानेगा कि वरुन और श्रद्धा की शादेश शुब मुरद पर होनी चाहिए मैं तो यह समझ में निया रहा है कि ऐसी तो कौन सी जगा पर तयान होने गई हो चुहाने में इतना वक्त लग रहा है और आप सरा वह त्यान से देखिए उन लोगे को उनके चैरे का रंग उड़ा हुआ है आप तो बिल्कुँ सही कह रहे हैं तो क्या हुआ वा शद्धा पतानी कहा रह गही है इसे भी पूछने लगेंगे तो क्या चवाब देंगे है पापा यह डॉली दीदी और दीदू का फोन भी नहीं लग रहा पतानी कहा रह गही और यह बुगाची सी आईडी बनके तरह तरह के सवाल पूछ रही है हमारा मंको सुभा से बहुत ख़ब आ रहे हैंगे यश्वी जी आप शांत रही है हम ड्राइवर से बात करते हैं यह ड्राइवर भी फॉन नहीं उठा रहा है यह हो क्या रहा है यह बुगाच अमारी बच्चीों की रक्षा करना पता नहीं हमारी शद्धक कहा रहे गई है यही तो हम आप से पूछ रहे कहां है आपकी बेटी शद्धा मतलब यह तो गजबे इंतफाक है वहां कोई फोन नहीं उठा रहा आपको पता नहीं कि आपकी बेटी कॉन से बालर में गई है कहीं तयार होने के लिए लखनव तो नहीं चली गई अगर वहां गई होती तफ़ी लोटाई होती अब श्रद्धा बेटी बस आती ही होगी आप हमें क्या तसली दे रहे आपको खुद पता नहीं आपकी बेटी कहां पर है आप जानते हैं ला क्या हम मुरत के कितने पक्के हैं अब आप की वज़े से हमारे भाई-भावी परेशान हो जाएंगे अरे भैंजीब आराम से बात कीजिए सारे मेमान तेद रहे हैं जितुप, क्या हो? इता शोर के हो जा रियो तो? भाईया, हमारा तो कलेजा भटा जा रहा है वरुन के पारे में सोच सोच कर क्या मतलब? मतलब आप, इन ही से पूछिए जब इनकी बेटी पार्लर से बापस आई ही नहीं तो यह हम से छुपा क्यू रहे भाईसा थोड़ा सा वक्त लगा है श्रद्दा को आने में उसका फूद भी नहीं लग रहा है मैं मैं कोशिश कर रहा हूँ सक्ष्यम जी अपने श्चिंत रही हम समझते है और बैसे भी आज़ जो नित्वक की हालत है हम सही जानते है तेखिए प्रूरत निकला जाए महमान भी बार बार पूछ रहे श्रद्दा के बारे में हम क्या जवाब दे ताई जवाब क्या देना है कानपूर के ट्रैफिकर तो सबको पता ही है आप भी चिंदा मत की जी आती होगी हमारे अभय को कानपूर और बंबई के बीच का फरक ही नहीं पता बेटा जी कानपूर का ट्राफिक बंबई की तरह नहीं होता कि चार पाच गली दूर आप इतने वक्त के लिए भच जाओ अनो तो यहाँ पे कोई और ही अलग गड़बढ नजर आ रही है बुआ जी सिसे गड़बढ नहीं बात का बतंगड कहते हैं जो अभी आप बना रही है आपको पता है ना ओल्रेटी दीदू को लेके हम लोग कितना परिशान हैं सिफ आप लोग परिशान हो हम लोग नहीं बोले दीजी उसे मत्रो की हमें भी तो बता चले आपकी बेटियों के असली रंग एक की सबान नहीं रुकती और तूसरी के कदम अरे जब शादी नहीं करनी थी तो क्यों हमारा पैसा और वक्त बरबाद किया नेना भाबी आपको हमेशा लगता है कि गल्ती हमारी है लेकिन हम मेंदी के वक्त ही समझ गए थे जब श्रद्दा के हाथ में हमारे वरुम का भी नहीं बलकि किसी अंचाने का ए लिखा हुआ था परित्यू जी ऐसी बात ना कहें आप क्यों ना करे हम और कैसे मान ले क्या आपकी बेटी को कोई और पसंद नहीं है कहीं पारलर के बहाने किसी और के साथ भाग तो नहीं गई पसंद नहीं क्या बोलना है तुरा सोच लिया का भाईया हम तु जिर्थ वरुन के बारे में सोच रहे हैं क्या आपको अभी ये रिष्टा सही लगता है अरी लड़की की बुआसस कह रही है कि लड़की भागी है चक्कर ही चलाना था तो शादी के लिए हा मत कहो ना घरवालों की बेज़ती अलग बेचारा वरुन गल्ती चाहे लड़की की हो अब नाम खराब तो वरुन कही होगा ना भाईस अब बारात वापस जाएगी वेजे खाली में परिवार में बहुत प्यार से सजाय था ये मंड़क ये मंड़क सूना में ही रहेगा मैं बरुग बेटे के लिए अपनी चोटी बेटी कीर्थी का हाथ देता हूँ अब ये विवास संपन्न हो गया आज से आप दोनों पती पत्नी बंगे पिस्मत से टकराती उलजी लकीरों को सुलजहाती शद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाएए शेमारू उमंग करते हैं देखने के लिए स्थी बेटी का ये इनलगा आपपने के लिए शेग।